चलो देखो, लंग्स की anatomy देख रहे थे हम लोग ना, तो उसमें लंग्स की जो anatomy है वो ऑलमोस्ट चीज़ें कंप्लीट हुई है। नेक्स्ट जो चीज़ हम लोग कंटिन्यू करेंगे वो है उसी में bronchial tree, है ना। तो bronchial tree के अंदर में हम लोग जब स्टार्ट करेंगे तो सिंपली हमें पता है कि जब लंग्स के अंदर में जो पूरा respiratory system था, अलग अलग बात किया था, trachea है, है ना, फैरिंग्स है, लैरिंग्स है, नोज है, इन्हें सबका सब रेस्पिरेटरी में आता है। तो trachea के बारे में जब हम लोग बात करते हैं तो trachea इनिशियली जब वो आता है तो trachea ऊपर से आने के बाद उसका आपस में क्या होता है, बाइफर्केशंस होता है। क्या होता है, बाइफर्केशंस होता है trachea का। तो कहता है trachea जो डिवाइड करता है, सबसे पहली बात तो ये कि पहला आपको चीज़ पता होना चाहिए, इससे आपको क्लिनिकल चीज़ें में बेनिफिट होगा। तो trachea divide at the level of the lower border of the fourth thoracic vertebra. देखो चेस्ट के लिए ना फोर्थ थोरेसिक वर्टिब्रा बहुत चीज़ों का लैंडमार्क, तुम अगर ध्यान दिए होगे तो बहुत सारे जगह पर भी फोर्थ कार्डियक नॉच का था, कल फीसस की भी मैं बात किया, इसका ट्रैकियल डिवीजन है, और ऑलमोस्ट बहुत सारे मतलब लैंडमार्किंग है जो फोर्थ कोस्टल, अ, क्या कहते हैं, या, या तो कोस्टल रिब्स इधर है उधर, या पीछे वर्टिब्रा की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो इस दोनों के अंदर में चीजें देखने को मिलती है, दोनों के अंदर में, ठीक है। अब यहां पर हम लोग बात करें, ये चीज याद होना, ये जो डिवीजन हुआ, ये trachea आया, ये डिवीजन किया, यहां पर ये इधर गया, ये इधर गया, ये जो डिवीजन हो रहा है वो कितने लेवल पे, फोर्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पर, into two primary principal bronchi, है ना, bronchi bronchus, one four each lungs. यानी पहला जो डिवीजन हुआ इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी ब्रोंकस बोलते हैं। अब ये डिविजन्स होने के बाद फिर इसके अपने फर्दर फर्दर डिविजन्स है, हर एक लोब्स के लिए इंडिविजुअल है, अलग अलग डिवीजन है, उसके अकॉर्डिंगली नाम भी है, जैसे पहले प्राइमरी होगा, सेकेंडरी होगा, टर्सरी होगा, क्वाटरनरी होगा, ऐसे करते हुए डिवीजन हम लोग जाएंगे। फिर आगे हम लोग देखेंगे इसका क्या होगा, टर्मिनल bronchioles होगा, respiratory bronchioles होगा, है ना, एल्वियोलर डक्ट होगा, एल्वियोलर सैक होगा, एट्रिया होगा। तो अलग फर्दर यहां से जो डिवीजन, इसको जीरो डिग्री बोलते हैं, यहां से जो डिवीजन स्टार्ट हुआ लास्ट एल्वियोलाई तक मैं बात करूंगा, आगे मैं दिखाऊंगा अभी तुम्हें, लगभग तेईस, कितने टोटल हम लोग देखते तेईस जनरेशन से, कितने जनरेशन है, तेईस है। एंड इसको बेसिकली trachea जहां पर डिवाइड किया ऊपर से जेड जीरो बोलते हैं, फर्स्ट यहीं से स्टार्ट, सॉरी ब्रोंकस से ही फर्स्ट स्टार्ट होता है। तो ये फर्स्ट यहां से लेकर, यानी कि अगर मैं बात करूं कि जहां से प्राइमरी ब्रोंकस डिवाइड किया है और एग्जैक्टली जहां पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस होगा, क्या एल्वियोलर सैक में एक्सचेंज ऑफ गैस होगा, वहां से वहां तक का जो डिवीजन है वो कितने हैं, तेईस डिवीजन्स देखने को मिलते हैं। कितने हैं, तेईस डिवीजन मिलते हैं। अब हर तरह का ट्रैक में देखने को मिलता है। इस पूरे तेईस डिवीजन को भी दो अलग अलग में डिवाइड भी किया गया, कंडक्टिंग में, नॉन कंडक्टिंग में। बताऊंगा आगे कि कंडक्टिंग क्या है, नॉन कंडक्टिंग क्या है। तो पहला चीज तो ये क्लियर इतने पूछे। अब जो प्राइमरी ब्रोंकस बन गया तो प्राइमरी ब्रोंकस कितने बन गए, दो, एक बन गया इधर का लेफ्ट, दूसरा बन गया क्या, राइट। तो राइट प्राइमरी ब्रोंकस वो 2.5 सेंटीमीटर का होता है, ये बेसिकली शॉर्ट होता है। देखने में भी लग रहा होगा कि ब्रोंकस तो सिर्फ इतना ही बड़ा है ना यहीं तक, क्योंकि यहां से क्या होगा फिर ये डिवाइड हो गया, यहाँ से कि जैसे ही शुरू में आया है और यहीं पर क्या हो रखा है इसने एक डिवीजन दे दिया अपना, और ये कब डिवीजन दिया, थोड़ा सा लेंथ लेने के बाद यहाँ से यहाँ तक कम से कम, है ना, ये पूरा पोर्शन है, यहाँ क्या ये सिर्फ इतना बड़ा पोर्शन है। तो इसके कंपेयर में अगर हम लोग बात करें राइट प्रिंसिपल ब्रोंकियल जो वो 2.5 सेंटीमीटर है, ये क्या होता है शॉर्टर होता है, छोटा होता है लेकिन ब्रॉड होता है, देखने में भी लग रहा होगा अगर एनाटॉमिकली तुम देखो तो इसका जो थिकनेस मोटाई है इसकी जो वो दोनों में कौन मोटा है, तो राइट क्या होता है छोटा भी होता है, ब्रॉड होता है basically, wide more in line with the trachea and then the left principal bronchi. Left के कंपेयर में दोनों चीज देखने को मिलता है। हालांकि और भी चीज अभी एंगुलेशन का भी डिफरेंशिएशन देखने को मिले। अब एक चीज और भी देखने को मिलता है, अगर यहां पर अगर देखो तो ये जो है यहां पर हम लोग देखें, अगर यहां से एक परपेंडिकुलर लाइन हम लोग देखते हैं, है ना, एक परपेंडिकुलर लाइन दे रहे हैं, एक इमेजिनरी लाइन है, कोई इस तरह का लाइन होता नहीं है ना। इस लाइन में अगर मैं बात करूं तो यहां से जब ये डिवीजन हुआ तो एक एंगल इधर है, तो ये लगभग ये सेंट्रली परपेंडिकुलर लाइन जो हम लोग उधर, इससे लगभग हम लोग देखते हैं 45 डिग्री का एंगल बनता है, और इससे कितना बन गया 25 डिग्री। ये ट्रैकियल्स और क्या कहते हैं प्राइमरी ब्रोंकस के बीच का जो एंगल होगा, ये एंगल में डिफरेंशिएशन है कितने का, तो इधर है 25 डिग्री, इधर है 45 डिग्री। तो कहने का मतलब ये बहुत ज्यादा ऑब्लिक्स है, या ये इसके कंपेयर में ये भी कह सकते हैं कि ये जो है बहुत ज्यादा स्ट्रेट है। तो एक कॉमन सा चीज है, अगर तुमसे मैं सिंपल सा पूछूं कि यदि है ना कि कोई भी व्यक्ति है या बच्चा भी मान लो बच्चा है, वो गलती से कभी ना कभी क्या करेगा, कोई कॉइन्स ले सकता है या कुछ भी अंदर जा सकता है, कुछ निगल लेगा। मान लो कॉइन्स लेने के बाद, कॉइन्स लेने के बाद वो चीजें इधर गई, तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी, मोस्ट प्रोबेबिलिटी अब किस लंग्स में जाएगा, राइट लंग्स में जाएगा या लेफ्ट लंग्स में जाएगा? क्यों राइट में जाएगा? क्योंकि इट इज अ मोर, एक तो ब्रॉड भी है और स्ट्रेट है। सबसे बड़ी चीज, कोई भी चीज ऊपर से गिरेगा, अब दो इधर जाना या इधर जाना, तो उनमें ज्यादा प्रोबेबिलिटी जाने को इधर भी जा सकता है नो डाउट, बट ज्यादा चांस कहाँ होगा जाने का, जो ज्यादा स्ट्रेट होगा। तो इसीलिए हम लोग देखते हैं अगर जैसे हम कोई बैक्टीरिया वाइट इन्वायरमेंट से इनहेल भी करते हैं तो most of this particular inhaled inside the right lung, तो ज्यादातर राइट लंग में इन्फेक्शन ज्यादा देखने को मिलेगा। क्या मिलेगा? कॉम्परेटिवली रिलेटिवली अगर तुम बात करोगे, अगर इन्फेक्शन सोर्स रेस्पिरेटरी अगर बन रहा है उसका एयरबॉर्न इन्फेक्शन है, तो मोस्टली तुम अगर, अगर 10 15 20 50 देखोगे तो ज्यादातर जो पेशेंट्स होंगे या ज्यादातर जो अफेक्टेड लोग होंगे इन्फेक्शन से, वो राइट लंग्स में तुम्हें ज्यादा, क्यों अब समझ में आ रहा है? क्योंकि यहां पर ये ज्यादा क्या है उसके कंपेयर में स्ट्रेट भी है, उसके कंपेयर में वाइड भी है, ब्रॉड है, तो चीजें आसानी से। इसलिए कॉइन्स वगैरह अगर कोई बच्चा निगल रहा है, गिल रहा है, तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी अगर ट्रैकिया में गया तो वो राइट लंग्स की तरफ जाएगा ना। बाकी एग्जामिन दोनों को करना है ना, एक्सरे करोगे तो पता चलेगा, लेकिन फाइंड निगल लेता तो इलाज की बात बाद में करेंगे, है ना, पहले किधर जाएगा ये तो पता होना चाहिए, है ना। अब ये कोई तुमसे रीजन भी पूछे why this, कहीं पूछा जाता है most susceptible lungs for the infection, तो राइट लोब्स। क्यों? क्योंकि इसका एनाटॉमिकली इस तरह का ओरिएंटेशन, एनाटॉमिकल में ही चेंजेस है। क्या चेंजेस है भाई? तो ये ट्रैकिया, सॉरी ब्रोंकस जो वो ज्यादा स्ट्रेट है, ये जो है वो ब्रॉड है, छोटा है, तो कोई चीज को आसान, अब बड़ा लंबा चीज है ये मान लो, तो इस पे अब यहां से इसके लाइनिंग पे मान लो डिफेंस के लिए कुछ अब मान लो माइक्रोफेज होगा तो ज्यादा टाइम मिलेगा उसको डिस्ट्रॉय। अब ये छोटा है तो तुरंत आएगा, तुरंत लंग्स के अंदर में क्या करेगा, इंटर करेगा। तो वही सब चीज इधर लिखा हुआ। Inhaled particle of foreign body, कोई फॉरेन बॉडी इनहेलेड पार्टिकल्स हम लोग लेते हैं, therefore tend a pass more frequently to the right lung. ज्यादा से ज्यादा चांस है किसमें जाएगा, राइट लंग्स में जाएगा। With the result that infection is more common on the right side than the left side. तो पॉसिबिलिटी है कि सबसे ज्यादा इन्फेक्शन कहां देखने को मिलेगा, राइट लंग्स में as compare to left lung. बाकी दोनों में हो सकता है, ऐसा नहीं कि हम राइट पर रहे तो लेफ्ट में इन्फेक्शन होगा ही नहीं, है ना। लेफ्ट प्रिंसिपल ब्रोंकाई लगभग कितना, पांच सेंटीमीटर का, दो गुना है, लगभग दो गुना इसका होगा ना। ये ढाई सेंटीमीटर का था, ये कितने का, लगभग पांच सेंटीमीटर का लगभग लगभग देखने को मिलेगा। ये क्या इट्स है लॉन्गर, वो दिख भी रहा, उससे कंपेयर में क्या है नैरो भी और more oblique than the right bronchus. Right bronchus से ज्यादा ये क्या है, ऑब्लिक है। तो ये चीज उसके feature. Right bronchus makes the angle, हमने बताया फिफ्टी, क्या कहते हैं, ट्वेंटी फाइव एंगल बनाएगा विद ट्रैकियल बाइफर्केशन। ये लाइन में मैं पहले बता दूं ट्रैकियल बाइफर्केशन टी फोर पे चल रहा होता है, ठीक है। वेल जबकि अगर मैं बात करूं लेफ्ट ब्रोंकस का तो ये एंगल बनाता है कितना, फोर्टी फाइव डिग्री। ये कुछ डाटा है और ओरिएंटेशन है जिसको तुम्हें याद रखने की जरूरत है, ठीक है। अब यहां पर bronchial tree में अगर हम लोग आते हैं तो पहला चीज तो हमने देखा क्या कि each principal bronchioles enter into the lungs through the hilum. ये कल मैं बताया था हाइलम के स्ट्रक्चर्स कौन कौन से एंट्री हो रहे हैं या क्या क्या निकल रहे हैं, है ना, हाइलम के बारे में। तो वहां पे हमने पढ़ा भी था, याद होगा कि जो ब्रोंकस है वही क्या करता है, जो प्राइमरी ब्रोंकस वहां से एंटर करता है, ठीक है। और इंटर करने divides into the secondary lobar bronchi. पहले क्या प्राइमरी जैसे ये बना, ये मान लो प्राइमरी बना, और ये जो डिवाइड लंग्स में जो इंटर कर रहा होगा वो उसको हम लोग क्या नाम रखते हैं, सेकेंडरी लोबर ब्रोंकाई। लोबर ब्रोंकाई इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो एक एक लोब में अलग अलग जाता है। जैसे मान लो राइट साइड में कितने लोब्स है, तीन लोब्स है, तो प्राइमरी ब्रोंकस डिवाइड होकर के हर लोब में पहले एक एक जाएगा। लेफ्ट साइड में कितने लोब्स है, दो लोब्स है। जनरली पहले ये डिवाइड होकर फिर उसके बाद लोब्स के अंदर फिर मल्टीपल डिवीजन होता हुआ चला जाएगा, है ना। तो इनिशियली इस तरह से, तो basically there are three lobes bronchi on the right side. तो ऑब्वियसली बात है, कल को आपसे पूछे कोई भी कि राइट लंग्स में या राइट साइड में जो लोअर ब्रोंकाई है, लोअर ब्रोंकाई कितना होगा, तो जितना लोब उतना ब्रोंकाई होगा। ऐसे ही सिर्फ अगर बात करें लेफ्ट साइड में तो कितने लोग होंगे लोअर ब्रोंकाई, तो कितने होंगे? दो होंगे, क्योंकि जितने लोब्स उतने bronchi, lobar bronchi, lobus bronchi की बात। फिर हम लोग देखते हैं कि each lobar bronchi divides into a tertiary, मतलब primary then secondary then tertiary, segmental bronchi, one for each bronchopulmonary segments. अब हम लोग क्या देखते हैं कि सपोज अगर मानते हैं, अभी मैं बताऊंगा अभी कि ये मान लो कि लंग्स है, है ना, ये अभी मान लो लंग्स है ना, ये इधर की तरफ से मान लो ये लेफ्ट, लेफ्ट लंग्स ही है, है ना, तो ये मान लो कि डिवीजन है इसका, और ये, ये मान लो डिवीजन है, ठीक है, ये लेफ्ट लोअर है, ये क्या है, अपर है। अब इसके अंदर भी ब्रोंको पल्मोनरी सेगमेंट्स है जो डिवीजन रख रखा है, क्या रख रखा है इसके अंदर में भी ब्रोंको पल्मोनरी सेगमेंट्स से डिवीजन रख रखा है। अब इसके डिवीजन की बात करें, मैं बताया था कि ये मान लो एक अलग-अलग सेगमेंट्स इसके अंदर में देखने को मिलेगा तुम्हें, है ना, ये मान लो एक है, मैं एग्जैक्ट फिगर भी दिखाऊंगा, फिर ये मान लो दूसरा है, ये मान लो क्या तीसरा है, ये चौथा है, ना पांचवा है, ये छठा है, कुछ पीछे से होगा, कुछ मीडियल्स में होगा। तो कह रहा है ईच लोबर bronchi, पहले तो मान लो एक लोब में घुसा, मान लो ये अपर लोब है, each lobar bronchi divides into tertiary, tertiary में जाएगा और सेगमेंटल bronchi, मतलब पहले एक लोब में आया, लोब में वाला फिर उसको डिवाइड करके हर एक सेगमेंट में जाएगा, एक एक सेगमेंट्स में, उसी को क्या बोलते हैं सेगमेंटल bronchi या टर्सरी bronchi, क्या बोलेंगे? तो कोई तुमसे पूछे या चीजों को समझ रहे हैं टर्सरी bronchi किसको बोलते हैं, तो टर्सरी bronchi क्या होगा, जो प्र-, आ, क्या कहते हैं प्राइमरी के बाद सेकेंडरी बना, सेकेंडरी जो डिवाइड हुआ यानी कि जो ईच सेगमेंट्स के अंदर में जा रहा होता उसकी हम लोग बात करेंगे। Broncho pulmonary segments which are 10 on the right side and 10 on the left side. अब इसके बाद हाँ 10 इधर 10 उधर भी होता है। अब यहां पर अगर हम लोग देखते हैं तो एक चीज देखते हैं कि जनरेशन 0 से लेकर के जनरेशन 23 तक की अगर हम लोग बात करें तो अब एक चीज याद भी आता है, यहां पे लिखा हुआ कंडक्टिंग जोन, यहां पर लिखा हुआ ट्रांजिशनल एंड respiratory जोन, ये दो जोन में पूरे पैसेज को डिवाइड किया गया है। डिवाइड इस पर्पस, अब यहां पर लिखा हुआ डेड स्पेस 150 में स्पेस जब पढ़ाऊंगा लंग्स की capacity and space, dead space वो स्पेस यहां पर डेड मतलब जनरली मरा हुआ बोलते हैं, वर्ड का मतलब है डेड स्पेस वैसा स्पेस जहां पर उतने amount of exchanges of gases वहां से कुछ नहीं होने जा रहा, सिंपल एनाटॉमिकली डेड स्पेस है। कभी-कभी हम लोग आएंगे फंक्शनली डेड स्पेस, मैं बताऊंगा एनाटॉमिकली डेड स्पेस का मतलब ये हुआ, कंडक्टिव जोन का मतलब हुआ कि इस रीजन में जैसे हम सांस लेंगे मान लो तो एयर आएगा, O2 एंटर किया, O2 उधर घुसता रहेगा, अंदर ब्रांच में जाता रहेगा, जाता रहेगा, इस पूरे एरिया में यानी 16 जनरेशन तक, कहां तक, 16 जनरेशन तक इसके किसी वॉल से ऑक्सीजन निकल नहीं सकता, that is a dead space. Oxygen का कंडक्शन यानी कि ट्रांस इधर से इधर चलेगा, वो अपने लाइन में रूट में चलेगा, लेकिन वॉल से डिफ्यूज नहीं कर सकता। जैसे ही रेस्पिरेटरी ब्रोंकियल्स में आएगा, मान लो 17 के आसपास आ जाता है, यहां से पॉसिबल है कि उतना नहीं करेगा लेकिन कर जरूर पाता है, यहां से डिफ्यूज होकर के बाहर जा सकता है। बाकी धीरे धीरे जो भी, इसलिए इसको हम लोग ट्रांजिशनल या फिर जैसे यहाँ पर रिस्पिरेशन के फंक्शन हो सकते, क्योंकि यहाँ पर यहां से गैसेस इसके वॉल से क्या हो सकता है निकल, जब तक अगर इस पूरे एल्वियोलर ट्री से, bronchial tree से अगर गैस नहीं निकलेगा तो एक्सचेंज किसके साथ करेगा? तो कंडक्टिंग जोन जहां तक है वहां तक किसी भी सिचुएशंस में एयर जो है वो निकल करके अपने बगल की टिश्यू या बगल जो भी कैपिलरीज आ रहा होगा उसके साथ वो डिफ्यूज, यहां से वो पावर ही नहीं, वो कैपेसिटी ही नहीं है इसके पास, है ना। जैसे ये कंडक्टिंग जोन में पहुंचेगा, सॉरी क्या कहते हैं, रेस्पिरेटरी जोन में पहुंचेगा, तो सबसे पहला सेगमेंट अभी मैं बताऊंगा, अभी देखने को मिलता है रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल्स बोलते हैं इसको, फिर एल्वियोलर डक्ट्स, एल्वियोलर सैक्स, ये अलग अलग सेगमेंट्स है ना। तो सत्रह से लेकर के तेईस, ये नॉमेरिकल वैल्यू भी याद रखोगे, सेवनटीन से लेकर के तेईसवें जनरेशन तक जो होता है वो कैसा जोन होता है, respiratory zone. It may possible, हाँ ऊपर के ऊपर की तरफ थोड़ा कम डिफ्यूज होता है, मेनली तो एल्वियोलर सैक में डिफ्यूजन का काम चलता है, मेनली कहाँ चलता है, एल्वियोलर सैक में जो है यहाँ पर डिफ्यूजन का काम चलता है। बट ये जो पार्ट है जो respiratory जोन है, यहाँ पे लेस अमाउंट में ही सही, लेकिन ये डिफ्यूज कर सकता है और होता है, ठीक है। तो ये टोटल जनरेशन याद रखना, सिक्सटीन तक याद रखना, यहां तक कंडक्टिंग जोन है, है ना। डेड स्पेस क्या मतलब है, वो स्पेस जहां पर एक्सचेंज। अब क्या होगा, जैसे ये तो एनाटॉमिकली डेड स्पेस बोलते हैं, मैं आगे पढ़ाऊंगा पैथोलॉजिकल डेड स्पेस, है ना। अब क्या होता है, कभी कभार मान लो किसी को एल्वियोलाई कोलैप्स होने लगा, अब ये एल्वियोलाई के पास इतना पानी आ गया कि यहां से ऑक्सीजन एक्सचेंज हो ही नहीं पा रहा, तो जो काम इधर हो रहा था वही काम यहां होने लगा, लेकिन फिजियोलॉजिकली यहाँ पे होना था। अब कुछ ऐसे पैथोलॉजी, कुछ ऐसे बीमारी हो यहाँ पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस, तो इसको बोलेंगे physiological sorry pathological dead space. माने डेड स्पेस का एक सिंपल मतलब जहां पर एक्सचेंज ऑफ गैसेस नहीं हो रहा, and this dead space is anatomical dead space, ये रहेगा हर व्यक्ति के अंदर में रहेगा, ठीक है। तो ये टोटल ब्रोंकस की बात हो गई, ठीक है। अब ये एक सौ पचास एमएल डेड स्पेस में कितने ऑक्सीजन, कितने एयर अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन है, ये कहने को वहां पर लगभग एक सौ पचास एमएल है, उसकी वॉल्यूम, उसका एरिया, है ना, कि भाई लंग्स में क्या जा रहा है, एयर गैसेस है, सिंपल समझो। अब उस गैस तो कुछ ना कुछ एरिया लेगा ना, तो एक सौ पचास एमएल का जो डेड स्पेस है वो एक सौ पचास एमएल ऑफ गैसेस को स्टोर कर सकता है बेसिकली उस डेड स्पेस के अंदर में, है ना। तो वो उसका वॉल्यूम हो गया, जैसे जितना अब यहां से यहां तक में कितना एरिया हो गया, तो अब गैसेस को एक सौ पचास का, तो वो उसकी वॉल्यूम हो गई डेड स्पेस का, है ना। फिर हम लोग आते हैं bronchial tree में, क्या आता है, जो, अ, सेगमेंटल bronchi जो होगा वो divided repeatedly to form a very small bronchus called terminal bronchus. बात कि सेगमेंटल जो होगा वो धीरे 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 क्या होता चलेगा, फर्दर डिवाइड होते जाएगा, डिवाइड होते जाएगा और फाइनली बना देगा टर्मिनल bronchioles. क्या बनाएगा, टर्मिनल bronchioles, मतलब वहां से ब्रोंकस खत्म।
क्या हो गया? ब्रोंकल्स खत्म, वहां से रेस्पिरेटरी डक्ट्स वगैरह आना स्टार्ट हो, रेस्पिरेटरी ब्रोंकल्स ऑलमोस्ट, ब्रोंक्योल मतलब जहाँ डेड स्पेस है वो डेफिनेटली वहां से खत्म। Still smaller bronchiole are called respiratory bronchioles. जो बहुत सबसे छोटा bronchioles है वही क्या कहलाता है? रेस्पिरेटरी ब्रोंक्योल, जहां पर exchange of gases में भी पॉसिबल है। Each respiratory bronchioles basically the area is a small part of the lungs known as the pulmonary unit. है ना, जितना भी एक एक मान लो bronchioles, respiratory bronchioles है जैसे है ना, एक तो एक इस पूरे यूनिट्स को बेसिकली हम लोग एक पल्मोनरी यूनिट के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये तो तुम्हारा हो गया क्या bronchioles. हम किसके यूनिट बात कर रहे हैं? Alveoli is the functional unit of the lungs, functional unit of the lungs की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। अब कोई ये जरूरी कोई सबसे छोटा उसी को हम यूनिट बनाएंगे, ऐसा नहीं है। ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट, अब ये दूसरा चीज है कि मैंने बताया कि लगभग जो हमारा lungs है वो कितने डिविजन्स में डिवाइड से, मतलब सेगमेंट्स में, हर एक lungs 10-10 और एक एक सेगमेंट्स जो से मैं अभी दिखाऊंगा, ये देखो एक lungs है 1 2 3 4 5 6 7 नहीं दिख रहा, 8 9 10, 7 कहाँ गया भाई? क्या होगा? ये लगभग लगभग कोस्टल सरफेस को ही रिप्रेजेंट कर रहा है। ये लगभग लगभग दो फिगर है यहाँ पे मैं बताऊंगा अभी, ये एक फिगर है और ये एक फिगर है, ये दोनों फिगर, ये जो है राइट लंग का कोस्टल सरफेस को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये लेफ्ट लंग का कोस्टल, ये लेफ्ट लंग का इसमें देखो 7 होगा, राइट लंग किधर गए, 7 है ना यहाँ, ये राइट लंग, ये मीडियल सरफेस, ये क्या है मीडियल सरफेस, ये भी क्या है लेफ्ट का मीडियल सरफेस है। तो पूरे lungs के प्रॉपर सेगमेंट, अब ये चीज सेगमेंट के बारे में मैं कुछ चीजें उसमें बताता हूँ कि the most wide acceptable classification है ना, एक दो और क्लासिफिकेशन, बट सबसे जो मोस्टली एक्सेप्टेबल क्लासिफिकेशन रहा, जो रन भी चल रहा है वो ये इस classification, there are 10 segment on the right and left and each lungs have a 10 bronchopulmonary segments, ठीक है। ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट बेसिकली हम लोग देखते हैं एक तरह का एनाटॉमिकल सेगमेंट्स है, क्या है एनाटॉमिकल सेगमेंट होता है। अब शेप की बात करते हैं तो लगभग लगभग ये कैसा होता है, पैरामिडल शेप होता है। एक सेगमेंट की बात की जा रही है, कैसा होता है पैरामिड, क्या कहते हैं पैरामिडल शेप देखने को मिलता है। और पैरामिड्स में हर पैरामिड्स के पास क्या होगा, एक एपेक्स होगा, सिंपल है। और क्या होगा उसका दूसरा क्या बनेगा, बेस, बेस बनेगा। तो जितने भी सेगमेंट्स होंगे उस सारे का जो एपेक्स का डायरेक्शन होगा वो किधर होगा, तो हाइलम की तरफ होगा। अगर तुम अगर पिक्चर्स भी देखो है ना, यहां भी तुम्हें दिखा रहे, तो ये ऑलमोस्ट अगर यहां पे देखो, यहां हाइलम है, यहां समझ में आ रहा होगा यहां पे है ना, तो लगभग लगभग सबका क्या लग रहा है, एपेक्स किधर डायरेक्ट कर रहा है, लगभग लगभग सबका एपेक्स किधर जा रहा है, हाइलम के तरफ, टुवर्ड्स the hilum जाएगा। क्योंकि अब ये देखो, क्योंकि यहीं से तो अभी ब्रोंकोपल्मोनरी जो घुसा था, ब्रोंकस वगैरह डिवाइड होगा ईच सेगमेंट, सेगमेंटल्स क्या कहते हैं bronchi है उसके अंदर में जाएगा, तो ये चीज हो गया।
ठीक है। उसके बाद हम लोग periphery having their own arterial supply, जितने भी सेगमेंट्स है उसका अपना इंडिविजुअल आर्टेरियल सप्लाई है। तो इसीलिए मान लो कभी हम अगर कोई लंग्स को ऐसा है कि हाँ मान लो लंग्स के अंदर एब्सेस हो गया, लंग्स के अंदर कार्सिनोमा हो गया, लंग्स के अंदर, अ, कंप्लीट डैमेज अगर हो गया, कुछ सेगमेंट, तो हम कुछ सेगमेंट्स को रिमूव कर सकते हैं। तो दूसरे अब उस इस सेगमेंट पे काम हमको करना, सेगमेंट नंबर टू में, तो कंप्लीट उसकी आर्टेरियल सप्लाई को रोकेंगे, बाकी को नहीं रोका। अगर मेन आर्टेरियल सप्लाई रोक देंगे तो पूरे लंग्स में नहीं जाएगा, बात समझ में आ रही। तो ईच इंडिविजुअल, इसलिए आपको पता नहीं कि हर एक सेगमेंट्स को लेकर के जितने भी सेगमेंट्स है सबके अपने इंडिविजुअल्स क्या है, सप्लाई है, arterial supply. But venous drainage में मामला है, वेनस ड्रेनेज में क्या है कि अपना अपना तो है, लेकिन मान लो वेनस ड्रेनेज अगर इसका चल रहा है, है ना, वेनस ड्रेनेज इसका अगर चल रहा है तो मान लो यहां से निकला तो कुछ कुछ इसका ही वेन आकर के इसमें ड्रेन हो गया, इसका ही वेन आकर के इसमें ड्रेन हो गया। लेकिन आर्टेरियल में इंडिविजुअल एक सेगमेंट के लिए अपनी एक इंडिविजुअल आर्टरी जो ब्रांच होकर के अंदर में गई है। तो इस चीज को याद रखना है कि, अ, जो toward the periphery having their own arterial supply, arterial supply क्या है, अपना है, खुद का है, बट है ना वेनस ड्रेनेज है ना वो share by adjacent pulmonary segment, अगल बगल का वो शेयर कर लेता है वेनस को ड्रेन कराने में। अब इसी वजह से क्या कि कोई भी लोबर इन्फेक्शन हो या सेगमेंटल इन्फेक्शन हो, लोबुलर इन्फेक्शन जिसको हम लोग कह सकते हैं, कि जैसे ही तुम आगे पैथोलॉजी में निमोनिया पढ़ोगे वहां ये सब चीज आएगा, लोबर निमोनिया है ना, उसके बाद तुम कहते हो लोबुलर निमोनिया, तो अलग अलग टाइप है, डिफरेंट टाइप है एनाटॉमिकल हिसाब से लोबर। तो वहां पर तुम्हें अगर ये लोअर लोब से मान लो सपोज है ना, आगे समझ नहीं देख रहे तो मान लो ये लोअर लोअर लोब में सेकंड नंबर इधर के आठ नौ दस है, तो अब वो देख सकते हो किस एरिया में ज्यादा है, तो सेकंड नंबर इतना का इन्वॉल्वमेंट है यहाँ पर, तो किस, तो आपको ये सेगमेंट क्या करा रहा है। अब पहले तो मैं बोला था कि लोब को क्लियरिफाई करना है, अब आपको सेगमेंट तक पहुंच गया, मतलब एक बहुत और नैरो एरिया तक पहुंच गया चीजों को फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है। अब इसके सबसे बड़ी बात है कि इसके डिविजन्स को याद रखना होगा। क्या रखना होगा, इसके डिविजन्स को। जैसे मैं यहाँ पे वही सेम चीज है, टर्मिनल bronchioles था, तो टर्मिनल bronchioles के बाद क्या क्या स्ट्रक्चर बनता, तो टर्मिनल bronchioles तक तुम देखो इस तरह का ribbons like structure. Terminal bronchioles के बाद क्या बनेगा, bronchioles. क्या बनेगा, टर्मिनल bronchioles के बाद respiratory bronchioles बनेगा। अब देखो respiratory ब्रोंक्योल जो बना के बाद क्या बनेगा, एल्वियोलर डक्ट बनेगा। और एल्वियोलर डक्ट जो है देखो एल्वियोलर डक्ट इधर भी है एक, ये भी समझो एल्वियोलर, ये भी एल्वियोलर डक्ट है। उसके बाद जैसे ही एल्वियोलर डक्ट ओपन हो रहा है, ध्यान से देखो एल्वियोलर डक्ट ओपन हो रहा है तो ये जो एरिया है, ये जो एरिया उसको क्या बोलते हैं, एट्रिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एट्रिया बोलते हैं।
और एट्रिया के साथ फिर देखो इस तरह से कनेक्शन से कनेक्शन से कनेक्शन, इसको एट्रियल सैक्यूल्स बोलते हैं और ये सॉरी एयर सैक्यूल्स बोलते हैं। और एयर सैक्यूल से जो कनेक्शन है वो है एल्वियोलाई सैक का। क्या है? एल्वियोलाई सैक। इसलिए ये चीज मैं बता रहा हूं कि आगे चल के अभी बहुत सारे एबनॉर्मलिटीज पढ़ोगे, एटेलेक्सिस पढ़ोगे, टाइप ऑफ एटेलेक्सिस। एटेलेक्सिस मतलब होता है ये सैक इस रीजन का है ना, एल्वियोलर डक्ट्स के बाद स्पेशली बेसिकली, अ, पढ़ोगे, जैसे इम्फाइसीमा का नाम सुने होगे लंग्स में, है ना, तो इम्फाइसीमा में बेसिकली एटेलेक्सिस होता है। तो एटेलेक्सिस मतलब कंप्लीटली परमानेंट ये स्ट्रक्चर का डैमेज होना, कोलैप्स हो जाना। तो कभी एटेलेक्सिस एट्रियल डक्ट पे तुमको दिखेगा, atelectasis may be seen in the alveolar sac में दिख सकता है, हो सकता है एट्रिया में दिखेगा। तो इसके बेसिस पे एटेलेक्सिस को भी अलग अलग टाइप किया गया पैथोलॉजीज के अंदर में, है ना। तो ये जो इतनी छोटी चीज तुम्हें पढ़ के आगे पैथोलॉजी में ये काम देने वाली है जब तुम एम्फाइसीमा पढ़ोगे प्रॉपरली। तो ये तुम याद रखना कि एल्वियोलर डक्ट जो है, अब तुम एक चीज देखो कि एक रेस्पिरेटरी bronchioles में कई एल्वियोलर डक्ट आकर के मिले हुए हैं, है ना। एक respiratory bronchioles में कई एल्वियोलर डक्ट, एक इधर से एक इधर से, यहाँ पे तीन तुम्हें देखो, मतलब कई है, है ना। फिर एक एल्वियोलर डक्ट में अगर तुम देखो तो कई एट्रिया आकर के मिले हुए हैं, ठीक है, कई एट्रिया। और एक एट्रिया में देखो तो कई एयर सैक्यूल्स आकर के मिले हुए हैं, देन एल्वियोलर सैक है। तो ये प्रॉपर छोटे छोटे स्ट्रक्चर सीक्वेंस में याद रखना। अब तुम्हें जो याद रखना वो ये है यहां पर कि दस सेगमेंट तो है ये पल्मोनरी, ये दस सेगमेंट को याद रखना आपको किस तरह से याद रखना है। तो पहला चीज तो यहां पर ऑलरेडी राइट लंग्स में अगर हम लोग आते हैं, पहला राइट लंग्स में, राइट लंग्स में कितने लोब है? तीन, एक दो तीन लोब है, upper middle lower. Upper lobe में तीन ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स है, कितने? अपर लोब में तीन ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स है, मिडिल लोब में कितने हैं? दो ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स है, और लोअर लोब में कितने? तो पहले तो नाम याद रखना पड़ेगा, इसमें तीन, इसमें दो, इसमें पांच, तीन दो पांच, ऐसे भी होता है, तीन दो, राइट साइड में कितना होगा? तीन दो पांच, यानी अपर मिडिल लोअर। तो पहले तो ये याद रखना कि अपर लोब में कितने ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स है, अपर लोब में कितने हैं? तीन है, मिडिल में कितने हैं? लास्ट, अ, क्या कहते हैं, लोअर में कितने हैं? राइट साइड, लेफ्ट साइड में याद नहीं, आधा आधा सिंपल है ना, कि अपर में कितना है? पांच, इसमें क्या है? पांच। अब आपको पहला तो न्यूमेरिकल वैल्यू याद रखना, दूसरा अपर में कौन कौन से है। तो अपर में क्या एपिकल, अपर लोब में या ये जो ऊपर में है, इसलिए क्या बोलते हैं इसको एपिकल हमने नाम दिया। दूसरा क्या है? पोस्टेरियर, तो दूसरा ये क्या है? पोस्टेरियर तुम्हें दिख गया। तीसरा क्या है? एंटेरियर, तीसरा हो गया तुम्हारा एंटेरियर हो गया। मिडिल में आ जाओ तो लैटरल एंड मीडियल, क्या है? मिडिल में अगर हम लोग आते तो नंबरिंग यहाँ ऑलरेडी क्या हुआ, चार और पांच, तो ये चार इधर हो गया, पांच ये हो गया, ये लैटरल और मीडियल हो गया, ठीक है।
लोब्स, लोअर लोब में आते हैं तो सुपेरियर सिक्स नंबर, तो सिक्स कहाँ पे ये दिस इज ये तो कंप्लीटली क्या लोअर लोब है, है ना। तो ये तुम्हें पूरा कोस्टल सरफेस है, यानी सामने से लेके पीछे तक को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया, ये समझ लो, है ना। तो आपको सर पोस्टीरियर आप आगे दिखा रहे हैं, ये पीछे ही है, लेकिन यहाँ पर इस डायग्राम में रिप्रेजेंट कंप्लीट आगे करके इसको किया गया, ठीक है। सुपेरियर ये तो हो गया, चलो मीडियल बेसल, अब यहाँ पे सब में लगा हुआ बेसल, सुपेरियर के बाद जितना है सब में क्या लगा हुआ, तो देखो नाम बड़ा कॉमन कॉमन है, मीडियल यहाँ भी है, मीडियल यहाँ भी है, तो यहाँ मीडियल बेसल है या सिर्फ मीडियल है, या फिर एंटेरियर है, यहाँ भी एंटेरियर, यहाँ एंटेरियर बेसल है, नाम नया नहीं, उतना ही नाम है जो घूम रहा है, तो रटने की भी जरूरत नहीं। या एंटेरियर या एंटेरियर बेसल है, यहाँ लैटरल है, यहाँ भी लैटरल है, बट यहाँ लैटरल बेसल्स है, यहाँ पोस्टीरियर है, यहाँ भी पोस्टीरियर, यहाँ पोस्टीरियर क्या है। तो एक्चुअली लोअर लोब में तो एक ही नाम याद रखना है, एक ही नाम याद रखना किसको, सुपेरियर को। बाकी एंटेरियर है तो उसका पोस्टीरियर भी उल्टा हो गया, मीडियल है उसका क्या हो गया लैटरल भी, और सबके क्या लगा लेना, बेसल लगा लेना, सब में क्या लगा लेना, बेसल, यानी बेस की तरफ से ही होता है इसलिए बेसल इसमें लगा हुआ, ठीक। सेम एज अपर में आ जाओ, सॉरी लेफ्ट साइड में आ जाओ, लेफ्ट साइड में हम लोग देखते हैं अपर लोब्स के अंदर में आते हैं, तो अपर लोब्स में तुम देखोगे तो एपिकल वहां भी हर ऊपर में सबको देखने को मिलेगा। पोस्टेरियर है तो एंटेरियर है, ठीक है। सुपेरियर लिंगुलर और इंफीरियर लिंगुलर, ये मैं बताया भी हूँ शायद कि जो लंग्स हमारा है वहां पर लेफ्ट लंग्स में स्पेशली जो दो आ, क्या कहते हैं ब्राउन, दो लोब्स होते हैं और तीसरा लोब को रिप्रेजेंट करने के लिए एक स्ट्रक्चर्स होता है, बट वो कहते हैं एक तरह से रुडिमेंट्री। यहाँ पर ये जो फिगर है इस तरह से यहाँ पे टंग के तरह एक प्रोजेक्शंस होता है ना, तो इसको लिंगुला बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं? तो कभी बुक्स डायरेक्टली लिखती lingula is a represent the third lobe of the lungs. ये है नहीं, बट इस चीज को ये कि अगर तीसरा होता, मान लो ये कहने का मतलब ये कि तीसरा या नोच बने या नहीं, तो यही लिंगुला डेवलप होकर के क्या बनाता, तीसरा लोब को बनाता। तो इसी वजह से यहां पर लिंगुला वर्ड्स आ रहा है, क्यों आ रहा है ये क्लियर होना चाहिए था, ठीक है। इसी वजह से यहाँ पे क्या आ रहा है, लिंगुलस वर्ड्स आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या सुपेरियर और इंफीरियर क्या, तो यहाँ पर ऑलरेडी नॉमेनक्लेचर किया हुआ तुम्हें पता भी चल गया इस साइड में ना। एपिकल ऊपर में दिख रहा है, ठीक है, एपिकल क्या दिख रहा है ऊपर में दिख गया। पोस्टीरियर दो नंबर है, ये पोस्टीरियर है, तीन नंबर क्या हो गया, अंटेरियर हो गया। सुपेरियर लिंगुलर कितने नंबर, चार नंबर, ये सुपेरियर लिंगुलर हो गया। पांच नंबर इंफीरियर लिंगुलर हो गया। कंप्लीट अपर लोब खत्म। लोअर लोब्स पे आ जाओ, लोअर लोब्स में क्या है, सुपेरियर यहाँ पे भी है, है ना, तो सुपेरियर यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पे सुपेरियर लिंगुलर है, यहाँ पे सिंपल सुपेरियर है, सुपेरियर यहाँ पे भी है। तो नाम बड़ा एक जैसा है तो कंफ्यूज नहीं होना, है ना। मीडियल यहाँ पे वही है, मीडियल लैटरल सब सेम है जो तुमको यहाँ याद कर रखो, medial anterior lateral posterior, medial anterior lateral. यहाँ भी क्या लगा हुआ, बेसल लगा हुआ, बेसल। अब ये सेम नाम है, नाम चेंज भी नहीं है, बट कहाँ पे है, lower lobe of left lungs.
नॉमेनक्लेचर में नेम यहाँ और यहाँ सेम है, याद रखोगे, लेकिन साइड जो है वो क्या हो चुका है, डिफरेंट हो चुका है। क्या हो चुका है, साइड क्या हो चुका है, डिफरेंस हो चुका है। अब आपको इसी को क्या करना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा, है ना। तो याद रखने के लिए, है ना, हाँ, अब इसको सीरीज में याद रखो तो उसके लिए एक निमोनिक्स है जो आसानी से तुम्हें याद रहेगा, है ना। तो यहाँ पे लिखते ए पाल्म, पाल्म समझते हो किसको बोलते हैं? हथेली के अलावा कोई और पाल्म है? खजूर को नहीं बोलते जी, क्या मतलब डेट पाम होता है ना, उसी का नाम है ना जी, ठीक है। आ, ए palm, P A L,
Like and it was then about it it's a rich
Um, did
women count and it to the way of the community. And very being in the great test and very with the step. We and allow him them to
facts out of the
with the attention out and say it to the five student to might up to make you and offend you name was a boat. It meant that that's in the wind to totally bought that hill and two into the edge of the and me and one the two look behind you.
देखो इसके जो फर्स्ट लेटर है वहाँ से याद रखोगे। A palm seeds make another little palm. खजूर का जो बीज अगर तुम फेंक देते हो, अब तुम हंसो मत तुम लोग, ठीक है, तो एक छोटा सा पौधा फिर खजूर का ही बनेगा ना, कि अंगूर का बनेगा, इसका बनेगा जी। सिंपली जो खाते हो फ्रूट्स उसका बीज अगर फेंकते हो तो क्या बनता है, उसी का बनेगा। तो भैया a palm seeds make another little palm बनाएगा, ठीक है। तो ए पहला आ गया एपिकल, एकदम सीरियल में यहाँ पे है। दूसरा पी क्या हो गया, पोस्टेरियर। अब ऐसे याद रखोगी तो हम कहाँ जा रहे, upper lobe then middle lobe आएगा, और पहले तुमको तीन दो पांच ऐसे याद कराएंगे। तो पहला तीन जो होगा एक दो तीन, ये किसको बताएगा, अपर लोब को। तो पहला में क्या एपिकल, पांच बार दस बार इसको पढ़ो तो ये नाम तो जबान पे ही रहेगा। तो लेट खड़ी कर रहा होगा तो A for apical, P for posterior और ए फॉर एंटीरियर। अब आ जाओ इधर मिडिल पे, मिडिल में कितना था, तीन दो पांच, मतलब दो, तो एल और एम उसके लिए, L for lateral, M for medial. अब आ जाओ, अब यहाँ पे थोड़ा एक एक वर्ड के वर्ड्स को लेना है। ऐसे क्या है, सुपेरियर, एम से मीडियल, ए से एंटीरियर, अब बेसल तो सब में लगा हुआ तो लगा ही लोगे, एल से लेटरल, पी से पोस्टेरियर, ठीक है। इसको लिखना लिख लो, मिट जाएगा यहाँ से, ठीक है।
तो इससे तुम्हें आसानी के साथ याद हो जाएगा, ठीक है। लेफ्ट साइड, हाँ बोलो, कुछ बोलना है किसी को क्या? अच्छा चलो, लेफ्ट साइड थोड़ा सा है ना, हम लोग इस चीज को देखेंगे। लेफ्ट साइड में भी सेम है कि एक साइड क्या है पांच है, दूसरे साइड क्या है पांच है, है ना। तो एक चीज होता है कि अगर कोई चीज तुम खरीद के लाते हो और तुम्हारे पीछे भाईचारा हो तो क्या करोगे? आ? आपस में क्या करोगे? आपसी सहमति से क्या होगा, उसका बंटवारा होगा। तो ये पाल्म जब मान लो a palm seed makes another little palm, मान लो तुमने लगाया पाल्म्स की ट्री लग गई, अब एस लगाएंगे हम इसमें, ठीक है, अब बंटवारा करोगे तो आपसी, तो ये होगा आपसी, आप सॉरी आप में डबल ए होगा, आपसी। तो पहले आपसी में क्या होगा, ए फोर एपिकल, दूसरा ए फोर एंटेरियर, तीसरा P for posterior, S for superior, I for अब पाल्म्स, आपसी पाल्म्स, है ना, है ना, P for posterior, A for anterior, L for lateral, M for medial और एस फॉर सुपेरियर, ठीक है, ठीक है। अब इसको तुम आसानी से याद रखो, इधर पांच इधर पांच, पहला पांच जो होगा वो अपर लोब का है, यानी आपसी जो है वो किसका है, अपर लोब का है, और पाल्म जो है वो किसका है, लोअर लोब्स का, है ना। इस तरह से तुम्हें नंबरिंग से कोई दिक्कत नहीं, लोब्स में तो है ना, अब लोब चेंज नहीं, नहीं किए ना, क्या चीज वो नंबरिंग तो यहाँ थोड़ी ऐसा कुछ दिया गया है, नंबरिंग तो इस दोनों को समझने के लिए यहाँ पे दिया गया, ये नंबर कोई कोड नहीं है, पहली बात, ये नंबर यहां से यहां समझने के लिए सिर्फ नंबरिंग किया गया है, है ना। ये नंबर मेन तो नेम है, ये पहले चीज अपने अंदर से सब ये निकालो, ये नंबर एक अगर यार ये एक नंबर है तो ये सिर्फ इसलिए दिया गया कि यहां से सम एपिकल बोल देते, इधर ढूंढते रहते किधर एपिकल, एपिकल में अब यहाँ बोल देते एक बार मीडियल, अब कौन वाला मीडियल है, पांच मीडियल है कि चार मीडियल, ये समझने के लिए यहां से यहां के लिए दिया गया। ऐसे कोडेड कोई बुक्स में anatomy इसको कोड नहीं किया, एक नंबर दो नंबर तो सेगमेंट हो जाएगा, फिर एक नंबर सेगमेंट दो नंबर सेगमेंट, नहीं, इसका नाम ही है क्या, apical segment, not a number one segments, समझ रहे? तो ये जो एक दो तीन चार है ना, ये सिर्फ इस रिटर्न फॉर्म को यहां समझने के लिए बुक ने लिखा है, ना कि इस तरह कोई कोडिंग है। सिर्फ एक चीज किसमें, हाँ लीवर का नंबर फिक्स है, लीवर का उस तरह से ओरिएंटेड है, या ऊपर नीचे ऊपर ये नहीं, यहां सिर्फ नाम को आपको याद रखना है यहाँ पे। हाँ लोब से एक दूसरे में नहीं घुसना चाहिए था, है ना। तो यहाँ पे लोब्स आपका क्या है, इधर भी सेपरेट है, इधर से यहाँ पे क्या नोमेनिक्स ऐसा बन गया कि लगभग लगभग एक साथ आ गया सब कुछ। ये सीरीज में आपको नहीं भी याद एक नंबर दो नंबर तीन नंबर, ये नंबर सिर्फ और सिर्फ बुक्स के अंदर यहाँ पर ऐसे आपको याद होगा, एपिकल होना याद होना चाहिए, उसके बाद क्या कहते हैं पोस्टीरियर याद होना चाहिए, उसके बाद एंटीरियर याद होना, इस तरह से कंप्लीटली याद करना था, ठीक है। क्या हुआ, हाथ में लंग्स लेंगे तो एक मिनट, ठीक है, नंबर लिखा होगा लंग्स में, फिर माइंड में तो नंबर नाम क्यों नहीं याद रखेंगे माइंड में? नंबर तुमको याद रहेगा, ये एक है, ये दो है, तीन है, ये चार है, ये पांच है, तो हम ये भी कह सकते हैं ना यही क्या है, एपिकल है, ये क्या है, तो बस नाम याद रखना। नंबर तो हमने या किताबों में समझ, जितना आसानी से ऐसे दिख रहा है ना, ऐसे आसानी से हाथ में दिखता नहीं, पहली बात है ना। चीजों को पलट पलट के आपको देखना पड़ेगा। कौन इमेज? ये इमेज कोस्टल सरफेस का टोटल, मैं क्या बता, ये कोस्टल्स का है और ये बे-, ये मीडियल सरफेस का है, ये मीडियल का, इधर मीडियल का है, इधर क्या कोस्टल्स का है ना। कोस्टल मतलब पूरा, ये पूरा। तो यहां पर क्या ये एक इसमें रखा गया कि आपको सामने वैसा रखा गया, बट दिस इज अ पूरा जो दिख रहा है वो रिप्रेजेंट किसको कर रहा है, कोस्टल सरफेस को, ठीक है। और कोई डाउट्स? चल हाँ,
Is.
लंग्स में मसल्स भी होता है, बिना मसल्स का कौन विसरा होता है ये बताओ। हाँ, इससे पहले की क्लास में इसका मतलब नहीं था, शुरू के क्लास में, शुरू के क्लास में थे, फर्स्ट क्लास से बोला।